My mother's never used to work in the house. She have to go out and work in people's house. I have no place in my heart. Sunita Juneja ji, मैं पहले तो आपको सलाम करता हूँ। ये कमेंट पढ़ना बड़ा ज़रूरी है, इसका जवाब देना बड़ा ज़रूरी है। जनाब लिखते हैं कि ये जो केशु है ना, बड़ा पक्षपाती बंदा है। संताली टाइम हिंदुआ नाल रल के साजिश की ते पंजाब टुट गया, खालिस्तान जिंदाबाद बन के रहेगा खालिस्तान। यार ये बंदा कहना क्या चाहता है? फारूक नाम का बंदा ये कहना चाहता है कि जब कुछ कमाल के कमेंट्स आते हैं तो मैं मजबूर हो जाता हूँ कि उन कमेंट्स को मैं अपने ढंग से, अपने अंदाज़ में आप लोगों के सामने रखूँ। और सबसे पहला कमेंट है, Keshu ji, my grandfather Shri Ganga Ram Kohli was vice principal and professor of botany in Dayal Singh college from 1949। कोई डिटेल मिले तो बताना। गौरी कोहली 1949 या 1947, लेकिन जो भी है इनके कमेंट का जवाब रिजवी नोनू साहब आप ज़रूर दें अगर दे पाएँ तो। सरवर गुज्जर साहब कहते हैं कि केशु भाई आपने कैसे सब बोलियां सीख ली, उर्दू, हिंदी, पंजाबी, मुल्तानी, हरियाणवी एक्सेट्रा। तो गुज्जर साहब ये सारी बोलियां ना आपके आसपास होती हैं, यानी कि मेरे आसपास थी, हैं और मुझे लगता है रहेंगी। तो बस इन लोगों से मिलता जुलता रहता हूँ और बातें करता रहता हूँ, तो ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। और बाकी ये बात कि ये ज़्यादा बोलियाँ बचपन के अलावा बड़े होते होते भी साथ में रही और सोशल मीडिया पर भी रही, तो इसलिए एक अजीब गरीब सा अजीबो गरीब सा कमेंट आया है। और मैंने फिर मतलब हालांकि मुझे इन्होंने नहीं कहा था कि मैं इनके कमेंट को पब्लिकली पूछूं, लेकिन इनका एक आ, सवाल था, तो वो सवाल कुछ ये है कि सर नमस्कार, मैं आपका प्रोग्राम रेगुलर देखता हूँ। मेरे पिताजी पाकिस्तान मुल्तान से आए थे। इस समय मैं बैंक से रिटायर होकर रिटायर हो चुका हूँ और मेरी आयु यानी कि मेरी एज 65 है, पर मैं अपने रिश्तेदारी के बारे में नहीं जानता। ये बहुत अजीब सी बात है कि आप एक सफ़र करके वहाँ से यहाँ आते हैं और आप अकेले होते हैं, आपके शरीक, आपके पड़ोसी, आपके रिश्तेदार सारे बिछड़ जाते हैं। आगे लिखते हैं कि बस मुझे इतना पता है कि मेरे पिताजी वहाँ, मेरे पिताजी और दादा जुलाहा जाति से थे। क्या पंजाबी जुलाहा मुल्तान बिरादरी है? अगर है तो हो सके इसके बारे में मुझे बताएं तो मैं आपका सदैव आभारी रहूँगा। आपका फॉलोअर कबीर पंथी, दिल्ली से। आप अपने नाम के आगे कबीर पंथी लिखते हैं, और वैसे आप जुलाहे हैं और आप मुल्तान से आए थे, तो ये सारी चीज़ें कनेक्ट नहीं हो रही हैं। लेकिन जब आपने ये कहा है कि आप मुल्तान से हैं तो आप ज़रूर पंजाबी मुल्तानियों से जुड़े हुए हैं। उसका कारण ये है कि panipat में जो आज खड्डियाँ चल रही हैं या हैंडलूम का जो व्यापार चल रहा है, ये भी सारे के सारे लोग मुल्तान के एक एरिया से आए थे, बक्खर से आए थे, कोई मियाँ वाली से आए थे, और ये सारे लोग भी जुलाहे थे और ये अपने आप को पंजाबी कहते हैं, मुल्तानी कहते हैं, तो ये लोग भी वही हैं। तो इस हवाले से आप भी ज़रूर पंजाबी बिरादरी से हैं। ये मेरा ज़ाती तौर पर आपको एक जवाब है। ये कमेंट पढ़ना बड़ा ज़रूरी है, इसका जवाब देना बड़ा ज़रूरी है। जनाब लिखते हैं कि ये जो केशु है ना, बड़ा पक्षपाती बंदा है। ज़ाहिर सी बात है कि ये हिंदी में लिखा हुआ तो यहाँ का बंदा लिख रहा है। वो लिखता है कि ये दोनों पक्षों को कभी भी निष्पक्ष तरीके से नहीं दिखाता है। और जहाँ तक मैं समझता हूँ या मैं अपने आप को जानता हूँ या अगर मैं अपनी अंतरात्मा को ज़रा सा भी समझता हूँ तो ये हालाँकि कई लोग सोच रहे होंगे कि क्यों केशव ऐसे लोगों को जवाब दे रहा है, अपना काम करे ना, लेकिन नहीं, कोई और आगे आइंदा ऐसी बातें लिखने और पूछने से पहले सौ दफ़ा सोचे। ये वीडियो मोट रांगड़ान वाला है जिसमें राजपूतों का किस्सा मैंने बयां किया था और मैं अपने आप को बहुत ज़्यादा क्लियर करके चलता हूँ और इसीलिए शायद मैं कई लोगों को बुरा लगता हूँ, क्योंकि मैं हिंदुओं की बात भी बड़े ढंग से करता हूँ और मुसलमानों की भी बात, क्योंकि मेरी नज़र में सैंतालीस की बातें करना ज़रूरी है। किसके साथ हुआ था मैं वो नहीं समझता। बात वही आ जाती है कि कितने Hindu Hindu मरे, कितने मुसलमान मरे, लेकिन कोई ये भी तो पूछ ले कि कितने इंसान मरे। अगर हमारे लोग मरे हैं तो मरे उनके भी हैं, हमारे ज़ख्म हरे हैं तो रो वो भी रहे हैं। तो बाकी मैं निष्पक्ष अगर नहीं दिखाता हूँ तो फिर शायद पार्टीशन पे काम करने वाला कोई भी आदमी, कोई भी बंदा, <laughs> बाकी आप समझ जाइए, बहुत सारे लोग हैं जो मेरी इस हंसी का कारण समझ गए होंगे। एनीवे, अगला कमेंट है केशव भाई नमस्कार, एक बात पूछनी है, अरोड़ा जाति का, अरोड़ा जाति का, अच्छा इस आदमी ने ना कोमे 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 लगा रखे हैं, बात कहना क्या चाहते हो? कहाँ केशु कोमा भाई कोमा नमस्कार कोमा एक कोमा बात कोमा बात बात कोमा। <laughs> तो मैं क्या समझूँ कि आप, आपका क्वेश्चन क्या है? बट केशु भाई नमस्कार, एक बात पूछनी है, अरोड़ा जाति क्या का इन्होंने लिखा हुआ है, बनिया होते हैं क्या? अब आ, इसके बारे में ना बहुत लंबी बहस बनती है। मैंने ऐसे कुछ केसेस देखे हैं जिसमें मुझे पटियाला साइड से कुछ लोगों ने फ़ोन करके बताया कि यहाँ पर जब पार्टीशन हुआ ना तो कुछ लोग यहाँ आए और जो लोग यहाँ से नहीं गए ना उन लोगों ने भी अपने आप को वहाँ से यहाँ का आया हुआ दिखा दिया कागज़ों में, और वो यहाँ पर अरोड़े बन गए, हालांकि वो लोग छोटी जात के थे। ऐसा मुझे कुछ लोगों ने बताया है। तो यहाँ मैं आपको क्या जवाब दूँ कि अरोड़े जाति के बनिया होते हैं क्या? तो बाकी ये जवाब तो हमारा कमेंट सुनने वाले लोग ज़्यादा देंगे। और जो अगला कमेंट है वो है मास्टर तारा सिंह का रावलपिंडी वाला जो मेरा वीडियो है, उसमें फ़ारूक ख़ान नाम का कोई शख्स है जो लिखता है कि तारिक मास्टर तारा सिंह नू कदे भी माफ़ नहीं करेगी, संताली टाइम हिंदुआं नाल रल के साजिश की ते पंजाब टुट गया, खालिस्तान जिंदाबाद बन के रहेगा खालिस्तान। यार ये बंदा कहना क्या चाहता है? फारूक नाम का बंदा ये कहना चाहता है कि हिंदुओं के साथ मिलकर का क्या मतलब हुआ, यानी कि हिंदू लोग बुरा चाहते थे या पंजाब टूट गया। अरे पंजाब तारा सिंह ने तोड़ा था क्या? <laughs> सैंतालीस बीत गई, पचहत्तर साल हो गए, इस दोनों देशों के अवाम रो रही है, यूट्यूबर्स मर मर के जान लगा लगा के वीडियोस बना रहे हैं, और ये बंदा तारा सिंह की बात कर रहा है कि तारा सिंह ने तोड़वाया है। अरे तारा सिंह कब चाहता था? और जिंदाबाद खालिस्तान, तो भैया तुम फारूक खान भाई तुम हो कहाँ के, हिंदुस्तान के या पाकिस्तान के? तुम क्यों आ, तुम तो एक मुसलमान हो, तो तुम भला आ, तुम्हें खालिस्तान से क्या लेना देना? एनीवे बेवजह इस तरह के वो आते हैं और मैं भी पढ़ डालता हूँ क्योंकि मुझसे रहा नहीं जाता यार। एनीवे।